नमस्कार दोस्तों कैसे हैँ ? आप सभी हम उम्मीत करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे हमारे जितने भी नए भाई बहन हमारे चैनल पर आए है उनसे हम हाँ जोड़कर निमेतन करते हैं भाई और बहनों हमारे हाँ जो नहा कटिया बोला जाता है अभी आज जो है बुलाए जाएंगे गाउं से जो आती है मालिस करने वाली दादी वहीं नहा कटिया करवाती है तो आज है भाईया की नहा कटिया तो हमने सचा कि आप सभी को बता दे क्योंकि सारी दीदिया हमारी बोलेंगी कि हमने आप सभी को कुछ दिखाया ही नहीं और बहुत सारी हमारी दीदी और भाई है जो हमारी बहुत चिंता करती है तो हम चाहते हुए भी और ना चाहते हुए भी उनके लिए हमें ये वीडियो बनाना ही पड़ा तो हमने सोचा कि अभी सब कुछ भी नहीं हो रहा है घर में किसको ये नानसी और मानसी दोनों जगड़ा कर रही हम से करीम ममीं इसको देखो अभी मानसी और नैनसी दोनों नमस्टे करो चलो नमस्टे अब इदर माही भी है पैर के पास लेटी हुई है तो हम्हें सुचा कि आप सभी को जो है अभी आप सभी से थोड़ी सी बाते कर लेंगे वहाँना घर में जब काफि सारे आउरते आती हैं तो बात नहीं कर पाएंगे और नहा कटीया में हमारे वैशोम बेटा बात कर रहे हैं यहां जो है गाओं और मुहले की कुछ अरतों को बुलाया जाता है घर की सारी जो है अरते होती हैं तो वो आती है और यहां पैरों में कलरोल लगाया जाता है और बच्चे को और बच्ची के मा को नाखून काड़ते हैं और वहां पे भी मा बेटे दोनों को भी हम दोनों को भ इस़िए आप सबी से बदा न जो है और अच्छा भी नहीं लगता है घर में इतने सारे जो हैं लोग आएंगे तो फिर हम आप सबी से बाते नहीं कर थे इसलिए आप सबी से जो है बाते करना आम नी शुरू कर दिया है और जो है चुप रहा हो बेटा ये देखे तीनों क्या कर रही है यहां पर ये भाईय सो रहा है यहां पर चुप रहा हो बेटा थोड़ा सा ये माही आ गई है इसमें क्रेंट मारता है पकड़ की से बजाने में अभी ये बहुत देजी बोलेगा और जो है हमारे दीदी और हमारे भाई कई सारे हैं जो बोलते हैं कि दीदी हमारा भी नाम लीजिए तो भाई और बहनों हम आप सभी से माफी चाहेंगे लेकिन जैसे ही हम ठीक हो जाएंग आप सभी का नाम अपनी वीडियो में जरूर लेंगे ये दोस्तों ये हमारी बहन है और खाना बना रही है सुबे का समय है और बच्चे जो है सब बाहर खेल रहे हैं अभी खाना बन रहा है खाना बनने के बाद जो है जो काम होगा वो दोसरा किया जाएगा भयकी ना पूरी आँख जो है सोजी थी जब यह हुगा था तो आँख फोली फोली थी और अभी काजल इसको कल परसो से ही लगाना सुरू किया मैं सुखा वाला काजल तो जो भी सो जाता है सो के उड़ता है तो इसकी आँख पूरी जो है चिपक जाती है तो मैंने सुचा सरसो का तेल लगा के थोगा समय इसकी आखे जो है हलका सा मालिस कर दो ताकि इसकी आखे जो है खुल जाए ये थोड़ा सा हम ऐसे कर देंगे और आज अभी मालिस करने वाली जो दादी आती है वो अभी नहीं आई है क्योंकि गाव साधी का सीजन चल रहा है तो वो दादी ना कहीं गई हुई है उन्होंने कल ही हमको बताया था कि कल हम लेट कर देंगे तो मैंने सुचा कि थोड़ा खुच से कर देती हूं ताकि भया की आखे खुल जाए बसे हम कल लेते हैं लेकिन अब इस टाइम के थोड़ा सा मुस्के है और दादी अभी ंपले होई होई हैं देखों कब तक में आते हैं तो उन्हें सुच्छाकि थोड़ा सा भाईया की आँख हमी को देते हैं और छीरा भी पूरेकाला हो गया था तो ultype लोग पहले भाया को लंगोट मेना देते ना भाया पहले हम भाया को लंगोट पहना देते हैं भी बाबू छपचे मिलेगा ना लोगोगो मिलोगोगो 세ट多 कर देखो ऑबू को अपना ठीच वाथ दीजीं है अब दीदी लेक के चाथ क्या करेगा, खेलेगा, चपचे मिलो चलो, चपचे मिलो चलो, मिलो, मिलो, मिलो चपचे, मिलो बाबू, मिलो बाबू, मिलो बाबू, चोना के लिए मम्मी क्या कह लई हो, लैंसी के लिए मम्मी क्या कह लई हो, भाया चे बाते कर लई हो, उसको लग भाईया तो अभी बोल नहीं रहा है, ममी किसे बाते कर रही है, वहीं बोल रही है, उदर से, ममी क्या पटल पटल कर लही हो, और अभी देखिए, सो गया है बाबु, अब खुला है, फिल बनोला है, फिल खुला है ना, तो तुम छो जाओ, तो हम इसको छुला देते हैं, साहब जादे, अब जो है, सोएंगे, ओ पुलीच, ये बाबु छो जा, बाबु छो जा, ये बाबु छो जा, का कर ले हो, मुँ में उली दा रहे हो का, अभी अंजु जो है, दूद उबालने जा रही है, क्योंकि अभी हमारे खाने के लिए कुछ भी नहीं बना है, और दूद जो थोड़ा सा लेट मिलता है, इसलिए अभी अभी दूद आया है, तो अभी इसको उबालेंगी, फिर ज अभी जब सब लोग आ जाएंगी, तो मौका नहीं मिलेगा, तो दोस्तों हमने हल्दी वाला दूद पी लिया है, और अभी हम यहाँ पे लेटे हैं, और वीडियो हमने देखा तो जो है लंबा हो चुगा था, तो आज की वीडियो में हम नहाकटिया वाली जो रसम होती है, वो नहीं दिखा पाएंगे, कल आप सभी को हम दिखाएंगे, कल आप सभी जरूर देख पाएंगे हमारी घर में जो नहाकटिया वाली रसम होती है, तो कल हम आप सभी से मिलते हैं,